सीवियर फंगल इन्फेक्शन की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। जैसे पुराने से पुराना दांत, खाज, खजुली की समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन लगाया जाता है। जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ किस प्रकार की समस्या में उपयोग किया जाता है, मरीज को क्या रोग रहता है, क्या दिक्कत रहती है, क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन उपयोग किया जाता है। ये इंजेक्शन एक दिन में कितनी बार लगाना होता है, इस इंजेक्शन का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये इंजेक्शन कौन से मरीज को या कि, किस प्रकार के दिक्कत में लगाया जाता है, ये इंजेक्शन किन मरीज को नहीं लगाना चाहिए, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। फंगल इन्फेक्शन की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर के द्वारा किया जाता है।
है।
लीशमैनियासिस की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है।
है।
म्यूकोमिकोसिस की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन मरीज को लग, लगाया जाता है, जिसे ब्लैक फंगस कहा जाता है। तो इस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है।
है।
जैसे कि यह एक एंटी फंगल दवा है, ये फंगल सेल वॉल मेम्ब्रेन को नष्ट करके फंगी को मारता है और ये फंगल इन्फेक्शन की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है।
है।
एस्परगिलोसिस की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर के द्वारा मरीज को लगाया जाता है।
है।
ब्लास्टोमाइकोसिस की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है डॉक्टर के द्वारा। सीवियर फंगल इन्फेक्शन की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन लगाया जाता है। कोई भी अगर सीवियर फंगल इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है सीवियर फंगल की कंडीशन में। क्रिप्टोकोकल मेनिनजाइटिस की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर के द्वारा किया जाता है। और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा अगर किसी को सीवियर फंगल इन्फेक्शन की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन उपयोग किया जाता है। चलिए अब हम आपको इस इंजेक्शन के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। इस इंजेक्शन का क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिला है। जैसे आपको वोमिटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, आपका जी मचला सकता है, आपको उल्टी आ सकता है, आपको डिजीनेस जैसा महसूस हो सकता है, आपको चक्कर जैसा आ सकता है। जिस स्थान पे यानी जहां पर आपको ये इंजेक्शन लगाया गया है वहां पर रेडनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, आपको ईचिंग की समस्या हो सकता है और आपको ठंडक लगने लगेगा या फिर ठंडक लगने जैसा महसूस होने लगेगा। चलिए जान लेते हैं कि ये इंजेक्शन किस किस समस्या में नहीं लगाया जा सकता। जैसे कि अगर किसी को हार्ट से रिलेटेड किसी प्रकार की समस्या है, या फिर अगर किसी को लीवर से रिलेटेड किसी प्रकार की समस्या है, या फिर किसी को किडनी से रिलेटेड किसी प्रकार की समस्या है, तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन नहीं लगाया जाता। लेकिन फिर भी कुछ डॉक्टर ये इंजेक्शन इन सारी समस्याओं को देख करके लगाते हैं। प्रेगनेंसी की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग नहीं किया जाता है, लेकिन फिर भी कुछ डॉक्टर प्रेगनेंसी की समस्या में भी इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। जैसे कि मरीज की स्थिति और उसकी बॉडी वेट और उसके कंडीशन को देख के इंजेक-, इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। ये इंजेक्शन सीवियर कंडीशन में उपयोग किया जाता है। कोई भी इंजेक्शन, कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन आप अपनी मर्जी से उपयोग ना करें। अगर आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें।